बड़ी अपडेट सामने है जहाँ पर लखनों में राष्टपती चुनाओ के अलान को लेकर सपा का बड़ा बयान सामने आया है सपादेक्ष अख्लेश रादब ने बड़ा अलान किया उन्हों का कि कॉंग्रेस और बीजेपी को सपोर्ट नहीं करेंगे गैर कांग्रेसी गैर बाजपाई पत्याशी को सपोर्ट करेंगे एकलेश रादब ने कहा है और राष्टपती चुनाओ में वीजेट्पी कांग्रेस के पत्याशी को समर्तन रही है सपा की तरब से बयान सामने आये राश्चिंदिक सक्रेश आदब ने बयान दिया है विदान्सवा में सपा के विदायतूं की संक्या 111 है और इसको लेकर लोकसवा में सपा के 77 की संक्या 3 है आलाकि अखिलिश यादब और आजम खान के स्टीपी के बाद से ये संक्या 3 रह ग जाएगा तो कि भड़ी अपडेट सामने आई है आपको बता दे कि तपके रास्ट उद्यक्ष अग्लेश रादब का एक बयान सामने आए जहां पर आपको बता दे कि उन्होंने का है कि गयर कॉंग्रेसी और गयर हजपाई पत्चाशी को वो रास्टपती चुनाव में पत्चाशी को समर्थन नहीं देंगे अखिले श्याद अब यह भड़ी बात उन्होंने कही है रास्टपती चुनाव को लेकर आपको बता दे कि हाली में रास्टपती के चुनाव होने है और उसी को लेकर अब बीजेपी के साथ साथ कॉंग्रेस ने भी तैयारी शुरू कर कि तो वहीं इसी बीच समाजवादी पार्टी के रास्ट अध्यक्ष अकलेश रादप का बयान जो है वो सुत्कियों में है उन्होंने कहा है कि गहर कॉंग्रेसी और गहर बाजबाई रत्याशी को वो समर्थन देंगे चुनाव में तो इस वक्त की बड़ी अब्जेट आप तक पहुंचा दे लोग स्वाब में सब्सक्राइब सांस्तों कि संख्या तीन है और 111 विधायक जो है वो विधान स्वाब में तो इसी बीच एक और बड़ी जौनकारी सामने आ रही है आपको रूबरू करा जेते हैं इस बड़ी अपडेट से लखनों में क्षसम घुलनकारा गवाएंगेी न्यर्वाचित में वजलकी सज़स्यों का स्मारों करवाएंगे । लखनव में नवनिर्वाजित MLC सदस्यों का शपत ग्रहन करवाएंगे सभी 36 MLC सदस्यों का शपत ग्रहन समारो है आज शाम चार बजे इस शपत ग्रहन समारो का ऐजिन किया जाएगा और तिलक हॉल में शपत दिलाई जाएगी सभावती कुमर मानुरेंदिय सिंग सदस्यों को शपत ग्रहन समारो है सब्सक्राइब आपकी बलंद आवाज आपकी बाद